अरहंताणं नमो सिद्धाणं नमो आयरियाणं नमो उवज्झायाणं नमो लोये सब साउणम। पंच परमेष्टि भगवंतों की, आचार्य भगवान गुरुवर विशुद्ध सागर जी मुनिराज की।
जय Aaditya सागर जी महाराज की।
या हम सभी अपने जीवन में सुख और गुणों की अभिवृद्धि के लिए नीति के विषयों का श्रवण कर रहे हैं। नीति हमें सिखाती है कि जो भी चीज़ हमारे पास है, हमें उसका उपयोग आना चाहिए। अगर हम उस चीज़ का उपयोग करना जानते हैं तो वो चीज़ हमारे लिए अस्त्र शस्त्र है, रक्षा के हेतु। और हम उस चीज़ का उपयोग करना नहीं जानते हैं तो वो हमारे लिए जहर है। बात समझना, जो भी चीज़ आपके पास है उसका आपको उपयोग करना आना चाहिए। अगर आप उसका उपयोग करना जानते हैं तो वो आपके लिए काम की चीज़ है। कहते हैं कि आवश्यकता से अधिक जो कुछ आपके पास है वो जहर है। जैसे किसी ने भोजन किया और उसको पता है कि गर्मी है, प्यास लग रही है, तो उसने भोजन के बाद तीन जग पानी पी लिया। उसने पानी ज़्यादा पी लिया तो उसको उल्टी होगी, उसके लिए वो पानी जहर हो गया। ऐसी आवश्यकता से अधिक जो जो आपके पास है वो सब जहर है। अब वो चाहे पैसा हो, घर हो, ज़मीन हो, मकान हो, पेट में गया भोजन भी क्यों ना हो, कहे गए शब्द भी क्यों ना हो, जो आवश्यकता से अधिक है वो सब आपके लिए विष है, जहर है। आज की नीति कह रही है कि यदि आप पैसे का उपयोग जानते हैं, यदि आप पैसे का उपयोग जानते हैं तो पैसा आपका सेवक है, और यदि आप पैसे का उपयोग नहीं जानते हैं तो पैसा आपका स्वामी है। जो आपके पास पैसा है, धन है, संपत्ति है, आप इसके स्वामी हो कि ये आपका स्वामी है। रास्ते में अभी एक व्यक्ति गाय को लेकर के जा रहा था। किसी ने पूछा कि कौन किससे बंधा है, कौन किसको पालता है, तो आपको लग रहा होगा कि आप गाय, वो गाय को पाला है। नहीं नहीं, गाय उसको पाली है, क्योंकि अगर गाय छूट के भागी तो पीछे वो भागेगा। तो पैसा आपके पास है कि आप पैसे के पास हो? घर आपके पास है कि आप घर के पास हो? सोने की चेन आपके गले में है, कि आप सोने की चेन में हो? इसको खोजो, इसके बारे में सोचो। ये आपके जीवन को बदलने के लिए आज मैं बात कर रहा हूँ। अगर पैसे का उपयोग करते हो तो पैसा आपका सेवक है, और उपयोग नहीं करते हो तो पैसा आपका उपयोग करता है, वो स्वामी है। अगर आपके पास एक लाख रुपए हैं और आप उसका उपयोग नहीं जानते हो तो आप उस एक एक लाख के एक एक सिक्के के पीछे रहोगे। और अगर आप उपयोग करना जानते हो, वो एक लाख रुपए आपके सेवक हैं। या आज मैं पैसे की बात कर रहा हूँ तो बाकी चीज़ें भी लगा के रखना। आप खोजो खोजो, अपने आप में खोजो, ढूंढो, अंदर से अपने भावों को हिला करके पूछो कि पैसा मेरा मालिक है कि मैं पैसे का मालिक हूँ? अच्छा, मन आपका मालिक है कि आप मन के मालिक हो? बताओ, मन आपका मालिक है कि आप मन के मालिक हो? जिस दिन मन आपका मालिक है, जब जब, उस दिन तुम बहुत छोटे हो, और जिस दिन तुम मन के मालिक हो, उस दिन तुमसे बड़ा कोई नहीं है। खोजिए, पैसा आपके पास है कि आप पैसे के पास हो? बस जिस दिन जिस दिन जिस दिन से आपके अंदर से बात निकल जाएगी कि मैं पैसे के पास हूं, उस दिन से आप राजा हो। अभी आपके पास पैसा है, जितने बड़े बड़े लोग हुए उनके पास पैसा था, वो पैसे के पास नहीं थे। एक सर सेठ हुकुमचंद जी हुए, इंदौर जिन्होंने पूरा बसाया, कासलीवाल समाज के, कासलीवाल गोत्र के थे। एक मुनराज ने उनसे पूछा कि आपके पास कितनी संपत्ति है? वो बोले मैं कल गिन के बताऊंगा। मुनि से कौन झूठ बोलेगा? उन्होंने कहा मैं कल बताता हूँ। सब कुछ गिनने के बाद, हिसाब लगाने के बाद, आज से सौ डेढ़ सौ साल पहले की पुरानी बात, उन्होंने कहा कि मेरे पास अभी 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 मेरे पास <clears throat> पचहत्तर हजार रुपये हैं। महाराज बोले आप झूठ क्यों बोल रहे हो? बोले नहीं नहीं, मैं मुनियों से झूठ क्यों बोलूंगा, अभी मेरे पास पचहत्तर हजार रुपये हैं। बोले कैसे बोल सकते हो आप? आप जिस बग्घी में आए वो सोने की है। सेठ जी के घर की जो बाथरूम का एल्ट्रॉप था, बाथरूम का जो गेट खोलने का जो कुंदा था, वो भी सोने का था। सेठ जी कह रहे कि मेरे पास पचहत्तर हजार रुपये, कांच का मंदिर बनाया जिन्होंने पूरा, सोने की पालकी बनाई। सोचिए क्या बोल रहे हैं वो कि मेरे पास पचहत्तर हजार रुपये। उनसे फिर से पूछा गया महाराज ने कि हिसाब बताइए, तो उन्होंने बोला कि अभी तक मैंने पचहत्तर हजार रुपये दान दिए हैं, इसलिए पचहत्तर हजार रुपये का मैं मालिक हूँ। आज से सौ साल पहले के पचहत्तर हजार रुपये।
क्योंकि पैसे का वो उपयोग जानते थे, इसलिए पैसा उनका सेवक था। और आप पैसे का उपयोग नहीं जानते, पैसा आपका स्वामी है। पैसा होना बुरा नहीं है। सबसे कह रहा हूँ, पैसा होना चाहिए, अर्थ पुरुषार्थ लिखा है ना आगम में। चार पुरुषार्थों में अर्थ पुरुषार्थ लिखा है तो पैसा होना बुरा नहीं है, पैसे का दुरुपयोग करना बुरा है। पैसा कमाना बुरा नहीं है, गलत नीति से पैसा कमाना बुरा है, क्योंकि गलत नीति से पैसा कमाते हो और गलत रीति से फिर खर्च भी करते हो। तो पैसा होना बुरा नहीं है, पैसे का दुरुपयोग करना बुरा है। मन होना बुरा नहीं है, मन का दुरुपयोग करना बुरा है। अगर आपके पास पैसा है, आप बहुत अच्छे आदमी हो, पैसा दुरुपयोग करना जानते हो। जिनको पैसे का वो अभिमान रहता है ना कि मैं इतना पैसे वाला, मैं इतना बड़ा सेठ, उन लोगों से एक बात मेरे पूछने की है कि आप क्या समझते हो कि पैसा ही सब कुछ है क्या? जो लोग पैसे का अहंकार दिखाएँ उनसे जरूर बोलना कि अगर पैसा आपकी जेब में है तो आप बहुत बड़े आदमी हो, बहुत अमीर आदमी हो, और पैसा आपके दिमाग में है, तुमसे गरीब कोई नहीं है। जो लोग पैसा दिमाग में रख के चलते हैं वो अमीर होकर के भी गरीब हैं, और जो पैसा जेब में रख के चलते हैं वो गरीब होने पर भी अमीर है, क्योंकि वो पैसे ही गर्मी में नहीं जीते। जिनको पैसे का एटीट्यूड होता है कि मैं इतने पैसे वाला हूँ, कोई आपको कभी टकरा जाए जो बोले कि मैं पैसे वाला हूँ, क्या मेरे को तो बता रहा है, तो उससे कह देना साहब जब ऊपर जाओगे ना एक चरन्नी भी साथ में नहीं जाएगी। कभी आप लोगों ने देखा होगा किसी काठी में जाते हैं तो सबसे हल्की वस्तु होती मखाने और लाई। वो मखाने और लाई फेंकते हैं उसके ऊपर, और कुछ सिक्के भी फेंके जाते हैं। क्यों क्यों फेंकते हैं? उसे कहते हैं उठा, तेरे बाप में ताकत नहीं अब एक मखाना उठाने की, एक सिक्का उठाने की, पूरी जिंदगी भर तूने दोनों हाथों से उठाया है, अब तू उठा नहीं पा रहा है। अब तू मखाना और एक लाई का दाना उठा के दिखा दे जिसके पीछे तू जिंदगी भर भागा है, पैसे के पीछे भागा है। तो उसने पैसे के पीछे तूने दुनिया में दूसरों को छोटा नीचा दिखाया है, उठा के दिखा एक सिक्का, एक उठा के दिखा मखाने का दाना। ये अहंकार पैसे का आपको ले डूबेगा। पैसे का उपयोग करें, पैसे का दुरुपयोग ना करें। पैसा कमाएं लेकिन नीति से कमाएं और रीति से खर्च करें, दुरुपयोग ना करें। मेरा विश्वास है एक दिन वो पैसा आपके लिए संपत्ति बन जाएगा। जिन लोगों ने पैसा कमाया है और बस लाद जाओ, धरत जाओ, मरत जाओ, पैसा कमाते जाओ, रखते जाओ और मरते जाओ। जिन लोगों ने इस रीति से कमाया उनका पैसा पैसा है, और जिन लोगों ने कमा करके उसका एक हिस्सा दया में, दान में, धर्म में, परोपकार में, गर्मी में पानी पिलाने में, ठंडी में गरीबों को कंबल बांटने में दिया है, तो सच मानना उनका ही पैसा संपत्ति है। ये राजा महाराजा बोले इतनी पीढ़ी से, पचास पीढ़ी से राजा है, सत्तर पीढ़ी से राजा है, पचहत्तर पीढ़ी से राजा है, है तो है राजा है तो है, लेकिन उनके पास पैसे थे।
पैसे थे इसलिए यहीं रह गए, संपत्ति जिनकी थी वो कुछ करके चले गए। चामुंडराय नाम के राजा के पास संपत्ति थी, वो गोमटेश्वर बना गए, वो गोमटेश्वर बना गए। जिन राजाओं के पास संपत्ति थी, जिन्होंने नीति रीति से कमाया था, उन्होंने पैसे का उपयोग किया, वो पैसे के स्वामी थे। और जो बस ये टैक्स लेना, इससे इतना पैसा लेना, बस जोड़ के रखते गए रखते गए, उनके पास पैसा है, धन है। जो धन धन करते करते निर्धन हो गए, उनसे नहीं, आज उनसे कह रहा हूँ जिन्होंने पैसा कमाया हो, लेकिन पैसा अगर आपकी संपत्ति है तो ही वो आपकी है। फिर से कह देता हूँ, पैसा आपकी जेब में है तो आप अमीर हैं, और पैसा अगर आपके दिमाग में है तो आप गरीब हैं। आप अमीर हैं कि गरीब हैं, इसका निर्णय आप करें। अगर कोई पैसे का एटीट्यूड दिखाए, समझ जाना गरीब है। कोई पैसा फेंक के दे, समझ जाना गरीब है। क्यों? क्योंकि पैसा उसके दिमाग में है। पैसा अगर उसके दिमाग में है तो बहुत छोटा आदमी है। हीरे की अंगूठी भी पहनने वाला व्यक्ति कुछ कहता नहीं है, क्योंकि उसके पैसा उसके दिमाग में नहीं, उसके जेब में है। पैसा होना बुरा नहीं है, पैसे का दुरुपयोग करना बुरा है। अगर दान में, धर्म में, दया में, धर्म की प्रभावना में अगर आपने पैसा लगाया है तो वो आपका सेवक है, वरना वो आपका स्वामी है। इस प्रकार का चिंतन करना, मनन करना, अपने आप को टटोलना, तब आप जाके बड़े व्यक्ति बनेंगे। कुएँ में को खोदने के पहले पानी लगता है, फिर कुआँ पानी देता है। दान धर्म करोगे तो ही धन आपके पास लौट करके आएगा। ऐसा विचार करना। भगवान महावीर स्वामी की।